टीना डाबी के सामने खड़ा हुआ संकट, बाड़मेर या जालोर, किसे चुनेगी कलेक्टर साहिबा? नमस्कार, मैं हूँ दिनेश कुमार और आप देख रहे हो सच्ची खबरें। राजस्थान की चर्चित आईएएस टीना डाबी को बाड़मेर जिले की जिम्मेदारी मिली है। उनके प्रदीप पति प्रदीप गावकड़े को भी महज 150 किलोमीटर दूर जालोर का कलेक्टर बनाया गया है। ऐसे में टीना डाबी के सामने एक संकट खड़ा हो गया है। एक हफ्ते बाद उनके लिए एक खास दिन है। ऐसे में उन्हें अब यह फैसला लेना होगा कि उस दिन को खास वह बाड़मेर में मनाएगी या फिर जालोर या जैसलमेर में। जानते हैं क्या है पूरा मामला। राजस्थान में लगातार सुर्खियों में रहने वाली आईएएस टीना डाबी को फिर दूसरे बड़े सरहदीय जिले की जिम्मेदारी मिली है। इस बार उन्हें जैसलमेर के बाद बाड़मेर की कमान सौंपी गई है। इधर टीना डाबी की लाइफ का सबसे बड़ा खुशी का पल इसी महीने आ रहा है। उनका बेटा निखिल अब एक साल का होने वाला है, जिनका बर्थडे भी इसी सितंबर महीने में है। इसको लेकर टीना और उनके पति आईएएस प्रदीप गावकड़े भी खास सेलिब्रेट करने का प्लान कर रहे हैं। राज्य सरकार ने उनके पति आईएएस प्रदीप को भी बाड़मेर के पड़ोसी जिले जालोर का कलेक्टर बनाया है। ऐसे में यह खुशी टीना के लिए दोगुनी हो गई है। इधर सोशल मीडिया पर चर्चा शुरू हो गई है कि टीना अपने बेटे का बर्थडे कहाँ मनाएगी। बाड़मेर पड़ोसी जिले में कलेक्टर बनाया गया है प्रदीप गावकड़े, जो कि टीना डाबी के पति है। जैसलमेर में कलेक्टर के तौर पर कार्य कर चुकी टीना डाबी प्रेग्नेंट हुई। इसके बाद उन्हें राज्य सरकार को अपनी प्रेगनेंसी का हवाला देते हुए नॉन फील्डिंग पोस्टिंग देने की मांग की। इस पर उनकी डिमांड को स्वीकार भी किया गया। इसी बीच उन्होंने अपने बेटे निखिल को जन्म दिया। इधर मैटरनिटी लीव से लौटने के बाद टीना डाबी को फिर से सरहदी जिले बाड़मेर का कलेक्टर बनाया गया है। इसके साथ ही दूसरी खुशी यह भी मिली है कि उनके पति प्रदीप गावकड़े को भी नज़दीकी जिले जालोर का कलेक्टर बनाया गया है। सरकार ने आईएएस प्रदीप को भी बाड़मेर के पड़ोसी जिले जालोर का कलेक्टर की कमान सौंपी है। बाड़मेर और जालोर के बीच डेढ़ सौ किलोमीटर की दूरी है। टीना अपने बेटे का बर्थडे बाड़मेर में मनाएगी या फिर जालोर में। आईएएस की ट्रांसफ़र लिस्ट निकलने के बाद टीना को बाड़मेर और उनके पति प्रदीप को जालोर का कलेक्टर बनाया गया है। इधर उनका बेटा निखिल अब एक साल का होने को है। टीना ने निखिल को पिछले साल 16 सितंबर 2023 को जन्म दिया था, यानी कि इसी महीने निखिल का पहला बर्थडे 16 सितंबर को है। ऐसे में दोनों आईएएस दंपति में अपने बेटे के पहले बर्थडे को लेकर ज़बरदस्त उत्साह है। दोनों अपने बेटे निखिल का बर्थडे सेलिब्रेट करने का खास प्लान कर रहे हैं। इधर सोशल मीडिया पर भी चर्चा है कि टीना अपने बेटे का पहला बर्थडे बाड़मेर में मनाएगी या अपने पति के साथ जालोर में। पाक विस्थापितों को पुनर्वास करवाकर काफ़ी सुर्खियों में आई आईएएस टीना डाबी। आईएएस टीना डाबी जैसलमेर कलेक्टर रहते हुए काफ़ी सुर्खियों में आई। टीना डाबी करीब एक साल तक जैसलमेर की कलेक्टर रही। अपने कार्यकाल के दौरान किए गए नवाचार को लेकर टीना काफ़ी चर्चाओं में रही। टीना ने अपने कार्यकाल में पाक विस्थापित परिवारों के लिए पुनर्वास के प्रयास किए, उनके प्रयास रंग भी लाए। बेघर हुए पाक विस्थापित परिवारों को मिल गए घर। सैकड़ों परिवारों ने टीना डाबी के प्रयासों की जमकर सराहना की। खास तौर पर महिलाओं ने टीना डाबी का भरपूर आभार जताया। अब उन्होंने बाड़मेर की ज़िम्मेदारी संभाली है।